आज यही दुनिया का फसाना है, जो डरते हैं उन्हें और ज़्यादा डराना है, खुद जीतना है और आगे बढ़ना है और दूसरों को हराना है। आज यही दुनिया का फसाना है। और अगर बचाना चाहते हो इन सब से तो डरना नहीं है, खुद भी समझना है और दूसरों को भी समझाना है। आज यही दुनिया का फसाना है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Rajesh Arya और आप देख रहे हैं badhey chalo news. डर का खेल चल रहा है और डर की इस खेल में एक और नया विलेन आ गया है जिसे नाम दिया गया है omicron. जी हां, Kovid का नया वेरिएंट omicron नाम से जाना जा रहा है, जिसे डर से लोग देख रहे हैं। क्यों? क्योंकि उन्हें डराया जा रहा है, लोग डर रहे हैं, इससे खौफ बन गया है, अपने ही देश में नहीं करने अन्य देशों में भी। अब मेरा मानना है कि omicron से डरे नहीं, ये फायदेमंद भी हो सकता है। जी हां दोस्तों, ऐसा भी हो सकता है। देखिए, omicron 24 -Nov 2021 को WHO को रिपोर्ट किया गया और आज 14 दिसंबर है। आज भारत में लगभग 41 omicron के मामले डिटेक्ट हो चुके हैं। तो अब देखते हैं कि चल क्या रहा है देश में। सबसे पहले बात करेंगे परिस्थितियों की कि परिस्थितियां क्या कहती हैं। हर देश की परिस्थितियां अलग अलग होती हैं और Kovid के मामले में भी आपने ये देख लिया होगा, हर देश का अलग अलग वातावरण होता है, एटमॉस्फेयर होता है और उसके अनुसार ही इंसान और वायरस के जीने की परिस्थितियां तैयार होती हैं। और अगर Kovid के बारे में बात किया जाए और भारत के बारे में बात किया जाए तो भारत की जो परिस्थितियां Kovid के प्रतिकूल हैं, it means ज़्यादा इफेक्टेड नहीं होता। अब हमारे देश में भय का वातावरण तैयार किया जा रहा है क्योंकि जो डर गया सो मर गया, लेकिन आपको डरने की जरूरत नहीं है क्योंकि बहुत सारी स्टडीज ऐसी आ चुकी हैं जिनसे ये पता लगता है कि भारतीय लोग सेफ हैं इस तरह के वायरस और इस तरह के वेरिएंट से। तो आपको कुछ खास डरने का जरूरत नहीं है, टीवी पर मत जाइए, ज्यादा टेंशन मत लीजिए। अब बात करेंगे एविडेंसेस की कि एविडेंसेस क्या कहते हैं। एविडेंसेस के आधार पर देखा जाए तो omicron एक माइल्ड वायरस है क्योंकि एक भी केस सीरियस इलनेस वाला नहीं पाया गया। आज जितने भी केस देश विदेश में मिले हैं उनमें कोई भी सीरियसनेस नहीं देखी गई है, कोई भी मौत नहीं हुई है, तो इससे डरने का जरूरत नहीं है।
सभी को प्रकृति का वैक्सीन लग चुका है, जिसकी वजह से अब कोविड का किसी को कोई खतरा नहीं है। अगर किसी को कोविड का कोई वेरिएंट लग भी जाता है या लग जाएगा या होने वाला है तो भी उसको इसका कोई खास असर नहीं होने वाला। तो दिमाग से भय निकाल देना चाहिए। इजराइल की एक स्टडी के अनुसार जिनको नेचुरल इन्फेक्शन हो चुका है वह लोग फाइजर वैक्सीन के मुकाबले, जी हां, जो वैक्सीन आपके लग रहा है उसके मुकाबले सीवियरिटी में लगभग 1300% ज्यादा प्रोटेक्टेड हैं और इन्फेक्शन के मामले में लगभग 600% ज्यादा प्रोटेक्टेड हैं, ये इजराइल की स्टडी कहती है। तो आपको इसके अकॉर्डिंग भी डरने का जरूरत नहीं है। omicron वैक्सीन का काम भी कर सकता है। जी हां, सबसे जरूरी यही है और सबसे इंपॉर्टेंट भी है कि क्या ये omicron जो वायरस आया है, ये जो नया वेरिएंट आया है, ये वैक्सीन का भी काम कर सकता है। इसके लिए डॉक्टर संजय रॉय की राय जान लेते हैं, क्योंकि उन्होंने बताया है, उन्होंने कहा है कि अगर ये माइल्ड रहता है तो ये इस तरीके से काम करेगा जैसे वैक्सीन काम करती है। अगर माइल्ड की बात करी जाए तो अभी तक दिख रहा है कि ये माइल्ड ही है, और अगर माइल्ड रहता है अर्थात इससे लोगों को फायदा होगा, नुकसान नहीं होगा, क्योंकि वैक्सीन का कंसेप्ट भी यही रहता है कि मानव शरीर को जिस वायरस से लड़ना होता है उस वायरस को ही कमजोर रूप में तैयार करके वैक्सीन के रूप में इंसान को लगा दिया जाता है, जिससे शरीर में वायरस के खिलाफ लड़ने की इम्यूनिटी तैयार होती है। और ये सब लोग जानते हैं। चूंकि ये माइल्ड है और माइल्ड वायरस आपके शरीर में चला भी जाता है तो वो आपको नुकसान नहीं पहुंचाएगा, आपकी इम्यूनिटी को तैयार करेगा कि वो उससे लड़ना सीखे। तो डरने का जरूरत क्यों है? अब बात करते हैं वायरस की प्रवृत्ति, मतलब वायरस काम कैसे करता है। डॉक्टर संजय रॉय के अनुसार वायरस की यह प्रवृत्ति होती है कि वह अपने इस तरह के वेरिएंट तैयार करता है जो बहुत कमजोर होते हैं, और अगर ऐसा होगा तभी वह लंबे समय तक जी पाएगा। अगर वायरस होस्ट को ही मारते जाएंगे तो होस्ट के साथ साथ खुद भी खत्म होते जाएंगे। तो वायरस कभी भी ऐसे वेरिएंट तैयार नहीं करता जो ज्यादा खतरनाक हो, जो जिसके अंदर वायरस रहता है उस व्यक्ति को, उस होस्ट को नुकसान पहुंचाए। यदि omicron खतरनाक भी निकलता है, जो अभी तक नहीं दिख रहा, तो भी यह भारतीयों के लिए खतरनाक साबित नहीं होगा, क्योंकि स्टडीज कहती हैं लगभग 90% भारतीय नेचुरल इम्यूनिटी से प्रोटेक्ट हो चुके हैं। तो डर बिल्कुल खत्म हो चुका है। ये सब बात है तो देश में पैनिक क्यों फैलाया जा रहा है, ये सोचने वाला मसला है कि देश में पैनिक क्यों फैलाया जा रहा है। तो उसके कई रीजन हो सकते हैं, उनमें से हो सकता है कि जिन लोगों को मेडिकल फील्ड के बारे में जानकारी नहीं है, जिनका मेडिकल फील्ड नहीं है, वो भी हीरो बनने के लिए इस तरह के बयानबाजी करते रहते हैं कि वायरस से ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, और लोगों को डराते रहते हैं। इसमें वो डॉक्टर भी शामिल हैं जो वायरस पर स्टडी जिन्होंने नहीं की होती, जिनकी वायरस पर एक्सपर्टाइजेशन नहीं होती, वो भी वायरस के बारे में उल जुलूल सलाह दे देते हैं। जबकि डॉक्टर संजय रॉय एक ऐसे डॉक्टर हैं जो वायरस पर स्टडी कर रहे हैं, वैक्सीन पर स्टडी कर रहे हैं, जिनका काम है इस पर नजर रखना। लेकिन अन्य डॉक्टर जो हार्ट के पेशेंट का इलाज करते हैं, जिनकी स्पेशलाइजेशन किसी और में है, वो वायरस के बारे में कैसे कह सकते हैं, क्योंकि वायरस आपने अपने आप में बिल्कुल नया है और उसके लिए वही स्पेशलिस्ट माना जाएगा जो उस पर स्टडी करता है, जो उस पर नजर रखता है। इसमें एक रोल मीडिया का भी आता है। मीडिया भी अपने चैनल को चलाने के चक्कर में सेंसेशन फैलाते हैं, क्योंकि इसमें गलती आप लोग की रहती है। आप लोग भी वही चैनल देखना पसंद करते हैं जो चैनल ज्यादा डराता है। जो ज्यादा डराएगा वही आपकी पसंद बन जाएगा। लेकिन चैनलों को डराना इसलिए पड़ता है क्योंकि उन्हें सेंसेशन फैलाना पड़ता है, क्योंकि तभी आप उनको देखेंगे और तभी उनका टीआरपी बढ़ेगा और उनका बिजनेस भी बढ़ेगा। अगर आप डरेंगे तो वैक्सीन लगवाएंगे, जल्दी वैक्सीन लगवाएंगे, दोनों डोज लगवाएंगे और वैक्सीन कंपनीज का बिजनेस बढ़ेगा। और सबसे महत्वपूर्ण, अब बूस्टर वैक्सीन की भी बात चलने लगी है और बूस्टर वैक्सीन तभी लगेगी जब आपके दिमाग में डर होगा कि इन दोनों वैक्सीन से हमें फायदा नहीं हो रहा और हमें एक और वैक्सीन की ज़रूरत है, और वो वैक्सीन है बूस्टर। अगर बूस्टर वैक्सीन की डोज आपको लगेगी इन दो डोज के अलावा, तो कंपनीज का बड़ा फायदा होगा, लोगों का बड़ा फायदा होगा और यही उनकी कमाई का जरिया बनेगा। लेकिन आपका क्या, आप हमेशा ऐसे ही डरते रहेंगे, आपके दिमाग में ये सब चलता रहेगा कि ये वायरस आ गया, ये वेरिएंट आ गया, ये इसका खौफ बनेगा। आपको इस डर को इससे बाहर निकलना पड़ेगा, थोड़ी समझदारी खुद भी दिखानी पड़ेगी। आप सब लोग पढ़े लिखे हैं, एजुकेटेड हैं, सिर्फ दिख रहा है उस पर मत जाइए, आप स्टडीज पे जाइए, जानकारी इकट्ठी करिए। देखिए, मैं इसके लिए रिकमेंड करूंगा डॉक्टर संजय रॉय को, जो दिल्ली के एम्स हॉस्पिटल में इसी पर स्टडी करते हैं। आप उनकी वीडियोस देख लीजिए, उनके बारे में पढ़ लीजिए, उनसे सुन लीजिए वो क्या कहते हैं। जैसा वो कहते हैं आप उसको बड़ी आसानी से मान सकते हैं, क्योंकि अन्य लोग जो कह रहे हैं वो इसमें स्पेशलाइजेशन नहीं रखते, वो सिर्फ सुनी सुनाई बातों को देख के कह देते हैं या अपने आइडियाज या अपनी जो उनकी दिमागी फितूर है उन्हें रख देते हैं आपके सामने और आप उसी को मान लेते हैं, क्योंकि टीवी पर ज्यादातर वही चल रहा है। तो आपको अपना थोड़ा सा दिमाग भी चलाना पड़ेगा, सोचना भी पड़ेगा। मेरा काम था इस तरह की खबर आप तक पहुंचाना और आगे आपकी मर्जी है कि आप डरें या नहीं डरें। मेरे विचार से आपको डरना नहीं चाहिए, क्योंकि ये बहुत खतरनाक नहीं है और डर का तो बिल्कुल भी इसमें रूप नहीं बनता है।
इसी के साथ फिर किसी खास खबर के साथ हाजिर होऊंगा। मैं हूं Rajesh Arya, तब तक के लिए नमस्कार, bye bye, take care, all the best.